Is my school. It's very pleasant and I love my school. Thanks.
This is our computer lab. We taught computer from third standard itself.
This is a school where my dream come true.
नमस्कार, सामने दिखाई दे रही तस्वीर में एक हल्की सी ज्वाला जो है वो आपको दिखाई दे रही होगी। इस ज्वाला ने पिछले दो से तीन दिनों से जो है वो किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें जो है वो ज़रूर खड़ी कर रखी हैं। अब ऐसे में बताना चाहें तो लगातार जो है वो एक दूसरे गांव के किसान जो है वो फ़ोन करके पता कर रहे हैं कि क्या आपके खेत में आग लगी है, क्या आपके गांव में किसी खेत में आग लगी है। इसको देख करके यही लग रहा है कि किसी किसान के गेहूं के खेत के अंदर जो है वो आग लग गई है, क्योंकि ये कैमरा में जो है वो इतनी ज़्यादा तेज़ ज्वाला नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे जैसे समय बढ़ता जाएगा, रात ज़्यादा होती जाएगी, वैसे वैसे ये ज्वाला जो है वो और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। तो ऐसे में काफ़ी सारे किसानों के मेरे पास भी, हमारे पास भी फ़ोन आए कि आपके गांव में आग लगी हुई है क्या। और इस ज्वाला की एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि आ, ये bathinda की तरफ, bathinda जिस तरफ भी आपके शहर से आ, रह जाता है, अब अगर sirsa से बात करें तो उत्तर की दिशा में देखते हैं छत पे चढ़ करके, तो जो है वो ये बहुत भयंकर आग, खेतों में आग लगी हुई प्रतीत होती है। अब अगर दूसरी तरफ से देखेंगे तो किसी को ये पूर्व की साइड दिखाई देती है, किसी को पश्चिम की साइड दिखाई देती है, किसी को दक्षिण की साइड दिखाई देती है। तो दरअसल ये जो ज्वाला है ये bathinda में कनकवाल जो शहर है या गांव है, वहाँ जो रिफाइनरी लगी हुई है, उस रिफाइनरी की जो चिमनी है, उस चिमनी से ये आग की लपटें जो है वो लगातार उठती हुई दिखाई दे रही हैं। लगातार सोशल मीडिया पे ये मैसेज भी वायरल हो रहा है। और ये तस्वीर देखिएगा, ये तस्वीर शाम के समय की है, जब जो सूरज ढला ही था उस समय की ये तस्वीर हमारे पास अवेलेबल हो पाई है। तो ये ये तस्वीर देखिएगा, इस तस्वीर को देख करके यूं ही प्रतीत हो रहा है कि अगर ये सामने दिखाई ना दे रही हो तो ये आग जो है वो रोशनी जो दिखाई दे रही है उससे यही प्रतीत होता है कि आग जो है वो लगी हुई है। और उसके बाद ये तस्वीर देखिएगा, ये तस्वीर जो है वो दिन के समय की है, जिसमें जो है वो पाँच से छः फुट ऊंची जो है वो ये ज्वाला उठी हुई प्रतीत हमें हो रही है। तो ऐसे में तमाम किसान साथियों के लिए ये वीडियो जो है वो लगातार बनाने का काम कर रहा हूँ, ताकि वो किसान जो है वो किसी भ्रम में ना आए कि आखिर किसी किसान के खेत में आग लग चुकी है। और ये जो है वो तेल की कोई पाइप है उसमें जो है वो कोई टेक्निकल इश्यू आने के कारण जो है वो तेल जो है वो जल रहा बताया जा रहा है। जैसे ही ये तेल उस पाइप से ख़त्म हो जाएगा तो उसके बाद दो या तीन दिन के अंदर जो है वो इस समस्या का समाधान करने की बात जो है वो लगातार कही जा रही है। ऐसा सोशल मीडिया पे जो है वो चर्चा जो है वो लगातार चल रही है। तो ऐसे में रात के समय में जब हम bathinda की तरफ नज़र दौड़ाएंगे, आपके शहर से bathinda जिस भी दिशा में है, छत पे चढ़ करके जो है वो उस दिशा की ओर नज़र दौड़ाइएगा तो आपको यूँ प्रतीत होगा कि आपके पड़ोसी गांव के किसी खेत के अंदर जो है वो आग लगी हुई है। तो ऐसे में जो है वो ये तमाम शंकाओं को दूर करने के लिए ये वीडियो और साथ के साथ मैं आपको दोनों तीनों तस्वीरें भी जो है वो लगातार दिखा रहा हूँ। ये तस्वीर देखिएगा, ये शाम के समय की है जब अंधेरा होने को होता है या हल्का हल्का अंधेरा छा जाता है तो वहाँ पे किसान जो है वो अपनी खेतों के अंदर काम लगे हुए हैं और ये ज्वाला जो है वो ऊपर उनके रोशनी किए हुए हैं। ये दिन की तस्वीर मैं आपको दिखा रहा हूँ। दिन की तस्वीर देखिएगा, दिन के समय में भी ये ज्वाला जो है वो काफ़ी लंबी या काफ़ी बड़ी ज्वाला इसको हम कह सकते हैं। छः से सात फीट तक की अगर कहें तो कुछ गलत ना होगा, छः सात फीट तक उस चिमनी से ऊपर जो है वो ये आग की लपट हमें जो है वो दिखाई दे रही है। तो ऐसे में ये वीडियो जो है वो तमाम किसानों तक पहुंचाने का काम कीजिएगा, शेयर कीजिएगा ताकि हर किसान को इस अफवाह के बारे में और इस मिथ्या के बारे में जो है, इस चर्चा के बारे में पता चल सके और किसान जो है वो आ, किसी भी तरह से चिंतित ना हो। आप इस वीडियो को लेकर के क्या कुछ कहना चाहेंगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।